आपने एक एक्सपरिमेंट देखा होगा जब हम कुछ चीजों को पाहनी में डालते हैं तो क्या होता है कुछ चीज़े रूप जाती है कुछ चीज़े तैलती होते हैं आज के टॉपिक का नाम है फ्लोटेश चीज़े रूप जाती है तो आज के टॉपिक का नाम है फ्लोटेशन और देंसिडी आज हम फ्लोटेशन और देंसिडी का चेक्ट सेखने बार हैं ओके वेल्टम यॉवाल गाइज Now let's see what is floatation and what is density. कि floatation क्या होता है? floatation basically एक ऐसी property होती है किसी भी substance की जो उसको तेराती है. तो इसको English में हम definition कैसे बनाएंगे floatation की? देखो, यहाँ है. The property of a material to float on the surface of the water is called floatation. कि किसी भी substance की, किसी भी material की ऐसी property जो वोटर के surface पर उसको तेराएं, उसको float कराएं, तो उसको क्या कहेंगे हम? floatation का एंगे है. तो कौन सी चीज़े float होंगे और कौन सी चीज़े float नहीं होंगे? यह कौन दिसाइन करता है? यह दिसाइन करता है, उसकी density. कौन दिसाइन करता है? density, देखो. तो अब density क्या है? what is density? density is a mass per unit volume of substance. mass मतलब उसका weight, okay? mass per unit volume of a substance. आप ना एक simple experiment करो, एक कुई डी आईरन की चीज लेलो, लोहे की चीज लेलो, एक size सेम होनी चाहिए, लोहे की चीज लोहे इतनी और एक लोहे आप वुड की. अदरवाई आप मार्केट जाते होंगे पपा के साथ में, तो जो पुरानी weight machines होंगी, जो पुरानी weight करने के जो तराजू रहते हैं लोगों के पास, वहाँ पे weight देखना होंगे पास है, एक केजी का, वाली केजी का, जो weight होता है, वो इत्तु सा होता है, okay? और उसके बंदे जो आप bagel लाते हो, या और और कोई vegetable लाते हो, तो as compared to that, the size is big, okay? उसके बंदे में उसकी size जाद होती, सबोज आपने एक किलो pumpkin ले लिया, तो pumpkin की जो size है वो एक किलो weight के comparison में जादा है, okay? अगर आप one kg of cotton नापते हो, cotton का, cotton मोल रही हो मैं, simple cotton, okay? तो वो भी जादा होगा, दोनों solid है, अगर आप one kg of क्या नापते हो, good नापते हो, तो उसका volume जादा होगा, और जो weight है, उसका volume का मैं हूँ इतना साही है, ऐसा कि हुए, क्योंकि उसकी density जादा है, उसकी density जादा है, मतलक कि same, उसकी size same होगी, इसकी और इसकी size same होगी, तो इसमें कितने molecule है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ऐसे एकदम पुचपुचपक के बढ़े होगे इसके पास में, और एकदम से इसमें space ही नहीं है, बहुत ही जादा है, एकदम tightly pack है molecules में, तो यह क्या है, यह देखो iron है, कि mass per unit volume, और यह molecules होगे, यह क्या होगे, यह वजंदार भारी भरकम molecules होगे, अगे अगे, और यह हो गया, इसके भी molecules कैसे होगे, tightly pack होगे, लेकिन इसके पास में इनका वजन ही और टायकống होगे, तो यह वजंदार भार्प eतन है, यह भी tightly pack है, अजिए अज़्चों देखो जब हम वोड को डालेंगे तो यह फ्लोट होगा। सपोस्थ यह बीकर है यह पानि रखा है हमने और इसमे आयरें डालेंगे तो आईरेंगे यहाँ प्धापर zwr настолько बदिशित सब्सक्राइब करेगा त्योंकि क्या होका अगर हम इस में कौimento को पानी से लो और भ Mix अगर यह को पानी स आघ सीस दिल्हुत ग्यात मिश्वरम मोई दो के इस50 लिद it will sink, क्या होगा एक पूरी देर बार, sink होगा नीचे जाएगा धीरे धीरे, क्यों गया नीचे धीरे धीरे, भूलो, because इसके अंदर ना space थी, इसके अंदर air थी, वो soft था, cotton क्या था, soft material है, तो उसके अंदर space होगी, उसके अंदर air होगी, जो कि जो space air ने ली थी, cotton में, जो space air ने ली थी, वो space अब क्यों ले रहा है, जैसे जैसे वो दीरे-दीरे, water में sink हो रहा है, वो space क्यों ले रहा है, water ले रहा है, और water की density है, वो air से जादा है, तो obviously cotton के density बढ़ेगी ना, cotton के density बढ़ेगी, चीज़े एकदम से sink हो जाती है, कुछ चीज़े होती है, जो टेरती है, float होती है, और कुछ चीज़े होती है, जो पहले तो उपर टेरती है, और बाद में नीचे sink होते जाती है, this is the concept of floatation, तो एक बार याँ floatation के definition बढ़ेगी है, the property of a material to float on the surface of a water is called as, is called as floatation, okay.